चेहरे पर चमक पाने के उपाय। दादी माँ के दस बहुत ही ज़रूरी नुस्खे। एक, गुलाब जल से चेहरे का नेचुरल ग्लो बनाए रख सकते हैं। गुलाब जल एक ऐसा टोनर है जिसका बारिश के मौसम में इस्तेमाल अच्छा माना जाता है। इस मौसम में फेस क्रीम की बजाय चेहरे पर गुलाब जल लगाने की सलाह दी जाती है। आपकी स्किन ऑयली है तो डस्टिंग पाउडर का इस्तेमाल करना चाहिए। दो, मानसून में स्क्रीन की समस्याओं से बचने के लिए बेहतर प्रोडक्ट के साथ स्क्रीन के नियमित सफाई व देखभाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रोम छिद्रों को खुला रखना चाहिए और स्क्रीन का तेल भी कम करना चाहिए। तुलसी और नीम जैसे सामग्री वाले फेस वॉश का इस्तेमाल करना चाहिए। तीन, चेहरे के लिए चावल का पानी त्वचा को गोरा करने और चमकदार बनाने में मददगार हो सकता है। दूध या सफ़ेद पानी का उपयोग मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाने और रंग को उज्जवल करने में मदद करता है। चार, मानसून के मौसम में मॉइस्चराइजर लगाने से आपकी त्वचा पर मुहासे हो सकते हैं। इन समस्याओं को रोकने के लिए हल्के मॉइस्चराइजर और पानी आधारित क्रीम का उपयोग करें। पाँच, सिर्फ गर्मियों में ही नहीं बल्कि मानसून के मौसम में भी सनस्क्रीन लगाना ज़रूरी है। इस मौसम में चेहरे पर ज़्यादा तेल मौजूद होता है, इसके लिए आप वाटर बेस्ड सनस्क्रीन लगाएं। छः, बारिश के पानी के संपर्क में लंबे समय तक ना रहे। सात, बारिश के इस मौसम में चेहरे को साफ रखना बेहद ज़रूरी होता है। ऐसे में आप दो दिन में दो बार चेहरा ज़रूर साफ करें। चेहरा धोने के लिए अपने फेस वॉश का इस्तेमाल कर सकते हैं। आठ, मानसून में ज़्यादा मेकअप की लायर्स लगाने से परहेज करें। इसके बजाय कोशिश करें कि हल्का लाइट मेकअप करें, जिससे मेकअप भी हट जाए और आपके कपड़ों पर ना गिरे या चेहरा बुरा ना दिखे। नौ, हल्दी के साथ बेसन और पानी मिलाकर आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। दस, जिस तरह हम क्रीम का उपयोग करते हैं, ठीक वैसे ही हमें नारियल तेल का उपयोग करना चाहिए। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।